नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मोर पंख के 20 फायदे, 100% तरक्की, घर में होगी पैसों की बारिश, पूरे जीवन बरसेगा पैसा। दोस्तों, क्या आपने जानी है मोर पंख की ये 20 खूबियां? जानोगे तो घर लाए बिना नहीं रह पाओगे। दोस्तों, पौराणिक कथाओं में मोरपंख का विशेष महत्व है। मोरपंख को भगवान कृष्ण के मुकुट पर स्थान मिला है। वहीं इंद्रदेव भी मोरपंख के सिंहासन पर ही बैठते थे। उस समय में महर्षियों के द्वारा लिखने के लिए भी मोरपंख का ही इस्तेमाल किया जाता था और इसी कारण समस्त शास्त्र ग्रंथों, वास्तु और ज्योतिष शास्त्र में भी मोरपंख को अहम स्थान दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इसके 20 अद्भुत चमत्कारी लाभ बताने जा रहे हैं जो शायद ही आपको पता होगा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के बीच शेयर अवश्य करिएगा। दोस्तों, नंबर वन, जो व्यक्ति अपने घर में दो मोर पंख रखता है उस व्यक्ति के घर में कभी कोई अलग नहीं होता। घर में दो मोर पंख रखने से घर परिवार एकत्र रहता है। नंबर दो, जो व्यक्ति हमेशा अपने पास मोरपंख रखता है उस व्यक्ति पर कभी कोई अमंगल नहीं मंडराता, वो सदैव किसी बड़ी दुर्घटना से बचा ही रहता है। नंबर तीन, मोरपंख को अपने घर में हमेशा रखने से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है और सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। सकारात्मक ऊर्जा सदैव वास करती है और घर में सुख समृद्धि छाई रहती है। नंबर फोर, अगर आपका बच्चा ठीक से पढ़ाई नहीं कर रहा, पढ़ाई में कमज़ोर है, मन नहीं लगता, तो आप उसके स्कूल वाले बैग में एक मोर पंख रख दें, आपका बच्चा बुद्धिमान हो जाएगा, पढ़ाई लिखाई में आगे रहेगा। नंबर फाइव, आपकी जेब या डायरी में मोर पंख रखने पर राहु केतु का दोष प्रभावित नहीं करता। नंबर छः, मोर का सबसे प्रिय आहार है सांप, इसलिए सांप मोर के मोर से भय रखता है और ऐसी जगह पर नहीं जाते जहां मोर पंख दिखाई देता है। अगर आपको भी सांपों से डर लगता है, भय रहता है, तो अपने पास एक मोर पंख सदैव रखें। नंबर सेवन, कभी-कभी मोर पंख को सिर हाने पर धारण करने से विद्या में लाभ होता है और धन लाभ भी होता है। अनेक प्रकार की सुख सुविधाओं में वृद्धि होती है। नंबर एट यानी आठ, घर का मुख्य द्वार यदि वास्तु के विरुद्ध है तो द्वार पर तीन मोर पंख स्थापित करें। मोर पंख के नीचे भगवान गणेश, भगवान श्री कृष्ण जी या माता लक्ष्मी जी का चित्र जरूर छोटी सी प्रतिमा स्थापित करने से वास्तु दोष दूर हो जाता है। नंबर नौ, यदि जीवन में अचानक ढेर सारे कष्ट या विपत्तियां आ जाएं, घर या बेडरूम में आप अग्निकोण में मोर पंख आप जरूर लगाएं। ऐसा करने से सब कुछ ठीक हो जाता है। नंबर दस, पति पत्नी में अक्सर लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। अगर ऐसा होता है तो अपने घर में दो मोर पंख आप लाएं और उन्हें अपने शादी वाली डायरी एल्बम एल्बम पर आप लगा कर रखें या फिर आप तकिए के नीचे छुपा कर रखें तो लड़ाई झगड़े होने बंद हो जाएंगे और पति पत्नी में प्रेम बढ़ेगा।
नंबर ग्यारह, मोरपंख को रात के वक्त बाहर आँगन में रख दे। ऐसा करने से नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और बाद में आप इसे धन के स्थान पर रख दें तो पूरे जीवन धन बरसेगा, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। नंबर बारह, मोरपंख को हमेशा अपने पास रखने से वो व्यक्ति कभी असफल नहीं होता, गरीब नहीं होता, बल्कि जीवन में धन, मान, सम्मान, यश की प्राप्ति करता है, सफलता की बुलंदियों को छूता ही चला जाता है। नंबर तेरह, मोरपंख को सिरहाने पर रखकर सोने से कभी डरावने सपने नहीं आते और सुबह भी अच्छी जाती है। नंबर चौदह, मोरपंख को कभी भी नीचे ना फेंके, इससे आपके घर की तरक्की रुक जाती है, भगवान श्री कृष्ण नाराज हो जाते हैं, माता लक्ष्मी जी रूठ जाती हैं। मोरपंख को नीचे फेंकने का मतलब है भगवान श्री कृष्ण जी का अपमान करना। नंबर पंद्रह, कोई आपको अगर अनजाने में एक मोर पंख देता है तो आपके जीवन की सफलता के सारे रास्ते खुल जाते हैं। नंबर सोलह, मोर पंख तोड़ने के बाद भी जीवित रहता है, ये हम नहीं पुरानी मान्यताओं का कहना है, तभी तो इसका असर दिखता है। नंबर सत्रह, मोरपंख को आप किसी शुभ मुहूर्त पर ही खरीदें, ऐसा करने से आप अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। जैसे कि आप नवरात्रि के दिनों में या फिर अक्षय तृतीया के दिन, एकादशी के दिन, पूर्णिमा के तिथि के दिन या फिर आप अभिजीत मुहूर्त के दिन आप खरीद सकते हैं। नंबर अठारह, घर के दक्षिण पूर्वी कोने में मोर पंख लगाने से घर में ढेर सारी बरकत होती है, पूरे जीवन धन बरसेगा, धन की कमी नहीं, बिल्कुल भी नहीं होगी और महसूस भी नहीं होगी, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी, यानी पूरे जीवन बरसेगा पैसा ही पैसा। नंबर उन्नीस, मोर पंख को खरीदते समय ये बात जरूर आप ध्यान रखें कि मोर पंख बिल्कुल भी कटा फिटा टूटा फिटा बिल्कुल ना हो, ऐसा खरीदना अशुभ माना जाता है। मोर पंख सही खरीदे, न कि गलत। नंबर बीस यानी कि ट्वेंटी, मोर पंख को घर में लाते वक्त एक बार कृष्ण भगवान का नाम जरूर ले, स्मरण करें, माता लक्ष्मी का भी स्मरण करें। ऐसा करने से सफलता मिलती है, पूरे जीवन पैसे बरसते हैं घर में और सभी कार्यों में सफलता मिलती है, सभी काम समय पर पूरे हो जाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। ये बीस खूबियाँ मोरपंख के अगर आप अपने घर पर लेकर आते हैं और ऐसे कार्य करते हैं तो जीवन में सफलता पानी तय है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और कमेंट में लिखेगा जय श्री कृष्ण। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय श्री कृष्ण, जय माँ लक्ष्मी।